किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, आज हम आपके पास एक बहुत ही अलग विषय लेकर आए हैं जो शायद आपने अभी तक किसी भी यूट्यूब वीडियो में नहीं देखा होगा, और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस सब से आप बहुत ही लाभान्वित होंगे और आपकी जानकारी इस बारे में बढ़ेगी। किसान साथियों, आप trichoderma, Beauveria bassiana, Metarhizium anisopliae, Pseudomonas fluorescens आदि बायो कंट्रोल एजेंट जो होते हैं, इनका प्रयोग अपनी खेती में करते हैं या बागवानी में करते हैं, और आजकल इनका प्रचलन बहुत ही बढ़ रहा है। किसान साथियों, ये जैविक खेती में एक मील का पत्थर साबित होंगे और मैंने भी इस वर्ष से इनका प्रयोग निश्चित किया है। जब मैंने प्रयोग करने लगा तो मुझे कुछ समस्याएं आई। वो समस्याएं मैंने अपने जो हमारा पेड ग्रुप है उसमें रखी और वहाँ पर चर्चा शुरू हुई, और उस चर्चा का क्या रिजल्ट निकला और क्या साइंटिफिक रीजन आया, आज मैं आपके सामने वो साथियों, जहाँ पर मैं खड़ा हूँ आप देखेंगे कि ये एक छोटा सा एरिया है कि जिसमें मेरे ये तीन ड्रम रखे हैं यहाँ पे दो दो सौ लीटर के। इन ड्रम में क्या है मैं आपको पहले वो बताऊंगा, और ये ड्रम मुझे आपको इस विषय को समझाने में सहायता भी करेंगे। किस प्रकार करेंगे आइए देखते हैं। किसान साथियों, ये जो पहला ड्रम है आप इसमें देखिए, इसमें देखिए ये जीवामृत है। मैं प्रत्येक माह तीन ड्रम जीवामृत बनाता हूँ, जिनको मैं अपने बाग में प्रत्येक माह पौधे में एक लीटर प्रति माह डालता हूँ। और जो मैंने सरसों लगाई है उसमें अभी दो में से एक ड्रम मैंने, मेरे पास पाँच बीघे ज़मीन है जो एक एकड़ से थोड़ी कम है जिसमें सरसों है, उसमें दिया था मैंने पानी के साथ में, और बाकी मैंने पौधों में दिया था। किसान साथियों, ये जो दूसरा ड्रम है अभी इसमें पानी भरा हुआ है, वेस्ट डिकम्पोजर पड़ा है, आज मैं इसमें गुड़ डालूंगा और आपको दिखाऊंगा। किसान साथियों, जो ये मेरा तीसरा ड्रम है इसको देखिए। बहुत से किसान भाइयों के सवाल आते हैं कि वेस्ट डिकम्पोजर का रंग कैसा होगा। देखिए, ये वेस्ट डिकम्पोजर तैयार है और ये करीब एक माह का हो चुका है। ये मेरा एक तरह से मदर कल्चर है और इससे मैं दूसरा ड्रम बनाऊंगा और तब मैं इसको यूज करूंगा। किसान साथियों, अब आते हैं अपने मूल विषय पर।
मुझे, मैंने कई बहुत वीडियो देखी और मुझे एक दो साथी ने भी बताया कि आप trichoderma, बवेरिया बसियाना आदि जितने भी बायो कंट्रोल एजेंट हैं, इनको पहले गुड़ में मल्टीप्लाई कर लीजिए। और मल्टीप्लाई करने से आपको क्या होगा कि ये बहुत जल्दी एक्टिव हो जाएंगे ज़मीन में। किसान भाइयों, मुझे इस पर थोड़ा आश्चर्य हुआ। किसान साथियों, आपको याद होगा कि मैंने पहली वीडियो में बताया था कि मल्टीप्लाई का सबसे अच्छा साधन है गोबर में, और या आप उनको सीधे दीजिए। अब मैं आपको ये बताता हूँ इसमें क्या हानि है। किसान साथियों, जब हम किसी ड्रम में कोई चीज़ रखते हैं, उसमें दो तरह की क्रियाएं होती हैं, उनको हम दो भागों में विभाजित करते हैं। एक होती है एरोबिक और एक होती है एनारोबिक। दोनों में क्या अंतर होता है इसको जरा ध्यान से सुनिए। एरोबिक का मतलब है कि जैसे मैंने इसमें जीवामृत बना रहा हूँ, इसमें मैंने गुड़ डाला है और गाय का गोबर है, गाय का मूत्र है और बेसन है। चूँकि ये खुला हुआ है और इसमें ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, जो हमारे जीवाणु मल्टीप्लाई होंगे जीवामृत में, वो बिना ऑक्सीजन के सर्वाइव नहीं कर सकेंगे, तो उन्हें ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है और जहाँ पर ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है उसको कहते हैं एरोबिक। यानी कि आपको खुला हुआ वातावरण से ऑक्सीजन लेंगे और इसीलिए हम इसको बार-बार चलाते हैं, इसलिए ये तो हुआ एरोबिक। अब समझिए दूसरी बात, अगर मान लीजिए मैं इसमें ड्रम में, ये जो मेरा दूसरा ड्रम है किसान साथियों, मान लीजिए ये मेरा दूसरा ड्रम है, इसमें 200 लीटर पानी है। अब मैं इसमें, अगर मैं इसमें एक किलो trichoderma डालता हूँ और दो किलो गुड़ डालता हूँ, जैसा कि कई वीडियो में बताया गया है और कई किसान भाई करते भी हैं इस प्रकार, मुझे पता चला कि बहुत किसान भाई करते हैं कि वो मल्टीप्लाई हो जाता है। नहीं किसान भाइयों, वो मल्टीप्लाई नहीं होगा, बल्कि उसमें जो trichoderma के जीवाणु हैं वो कम हो जाएंगे। आप इस बात को नोट कर लीजिए और ये मैं आपको अब बताने जा रहा हूं डिटेल में। किसान साथियों, क्यों होगा? अगर इस प्रकार होता तो कोई भी कंपनी बहुत जल्दी जल्दी मार्केट में इसके प्रोडक्ट ले आती और इसके लिए बहुत बड़ा सेटअप बनाने की आवश्यकता नहीं होती और इसकी मूल्य भी, इसका जो कीमत है इसकी, वो भी कम मिलता हमारे को। सौ रुपये की बजाय हमें हो सकता था पच्चीस रुपये पे मिलता। जो हमारे ये trichoderma और बवेरिया बसानिया आदि जो बायो कंट्रोल एजेंट हैं, इनके जीवाणु के लिए एक कंट्रोल टेम्परेचर चाहिए और एक प्रतिकूल माध्यम चाहिए जिसमें कि कोई भी कॉन्टामिनेशन ना हो, यानी कि कोई भी किसी प्रकार से वो दूषित ना हो। अब आप इस पानी को लीजिए, ये पानी मक्खी के कारण हवा में उपलब्ध कई जीवाणुओं के कारण और पानी के कंटामिनेशन के कारण और जो गुड़ में कंटामिनेशन है उसके कारण आपके ये जीवाणु मल्टीप्लाई नहीं होंगे। पहली बात। दूसरी बात यह है कि जितने कंटामिनेशन के जीवाणु हैं उनको पर्याप्त भोजन मिल गया, उनको समय मिल गया, तो वे जीवाणु आपके trichoderma के जीवाणुओं को या जितने भी Biocontrol एजेंट हैं उनके जीवाणुओं को हानि ही पहुंचाएंगे, क्योंकि जितने Biocontrol agents हैं उनको मल्टीप्लाई होने के लिए जो मुख्य तत्व है वह है कार्बन, और वो कार्बन आपको सबसे अधिक मिलती है आपके जैविक खाद में, यानी जो गोबर से खाद आप बनाते हैं उसमें। इसीलिए अगर आपको उन्हें मल्टीप्लाई करना है तो गोबर में करिए, और अगर आपको मल्टीप्लाई नहीं करना है तो भी कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं होने जा रहा है और ऐसा नहीं है, उतना ही फ़ायदा होगा। आप उनको पानी में मिलाइए और उस पानी को जहाँ पर आपने गोबर दिया हुआ या पेड़ के चारों तरफ थाले में डाल दीजिए, वहाँ पर वो मल्टीप्लाई होंगे। चूँकि हमारी ज़मीन में जो हम खाद आदि देते रहते हैं उससे कार्बन है, और इनको मुख्य भोजन इनको चाहिए कार्बन। अगर कार्बन नहीं होगा और बहुत ज़्यादा केमिकल करते हैं, जिन किसान भाइयों ने खेत में कई साल से गोबर का खाद नहीं दिया है उनके यहाँ इनको ये उतने इफ़ेक्टिव नहीं होंगे, क्योंकि ये कार्बन में ही पनपते हैं और वही उनका मुख्य भोजन है। अब जो हमने गुड़ में किया, जो कंटामिनेशन हुआ और जो हमारे हानिकारक जीवाणु हैं उनकी मात्रा बढ़ी, जब हम उसे ज़मीन में देंगे तो उतना फ़ायदा आपको नहीं होगा जितना के नुकसान होगा। किसान साथियों, ये एक वैज्ञानिक चर्चा पर आधारित है। मैंने कई प्रपत्र खोजने की कोशिश करी, मुझे कोई भी प्रपत्र ऐसा नहीं मिला कि या वैज्ञानिक पुष्टिकरण नहीं हुआ कि आप Biocontrol agents जो हमारे trichoderma है, बवेरिया बसियाना है, सुडोमोनास फ्लोरेसेंस है, उनको गुड़ से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और आपको याद होगा कि माननीय डॉक्टर कृष्ण चंद्र जी ने भी एक बार इस बात को कहा था, और ये मैंने एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट से भी चर्चा करने के बाद उनका लिखा है। अगर आप उनकी बात सुनना चाहते हैं तो कृपया करके मेरी वेबसाइट पर जाइए और वो क्या कह रहे हैं उस ऑडियो को सुनिए जो कि हमारे ग्रुप में आई है।
किसान साथियों, एक बात मैं यहाँ और साझा करना चाहता हूँ कि जो मेरा टेलीग्राम ग्रुप था उसमें शायद इतना कोई बड़ा ग्रुप ना हो सोशल ग्रुप किसानों का जितना टेलीग्राम ग्रुप था। मैंने उस ग्रुप को बंद करने का निश्चय किया है, चूँकि उसमें कुछ अवांछित तत्व आ गए थे और उनका काम सिर्फ राजनीति करना है या किसी पर पटाक्षेप करना है, अननेसेसरी उसका चरित्र हनन करना है। इसलिए मैंने यह निर्णय लिया है कि मैंने, मैं उस ग्रुप को बंद कर रहा हूँ। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में करें, और अगर आपको मेरी बात से अलग कोई प्रमाण मिलता है तो वह भी भेजें, हम उसे भी दिखाएंगे। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।